उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी में चल रही खटपट के बाद आज बीएसपी में भी करारी हार का असर दिखा। Mayawati ने आज अपने सबसे कद्दावर नेता Naseemuddin Siddiqui को पार्टी से बाहर कर दिया। नसीमुद्दीन और उनके बेटे पर Mayawati ने टिकट के बदले पैसे लेने और पार्टी विरोधी काम करने का आरोप लगाया। उधर Naseemuddin Siddiqui का कहना है कि वो बहुत जल्द Mayawati के खिलाफ सबूतों के साथ जवाब देंगे।
Naseemuddin Siddiqui न सिर्फ बीएसपी के राष्ट्रीय महासचिव हुआ करते थे, बल्कि वो Mayawati के इतने करीबी थे कि 2007 में Mayawati की सरकार में उन्हें मिनी मुख्यमंत्री भी कहा जाता था। इतना ही नहीं, वो बीएसपी का अकेला मुस्लिम चेहरा थे, लेकिन इस सब के बावजूद Mayawati ने एक झटके में उन्हें पार्टी से बाहर कर दिया, वो भी टिकट के बदले पैसे लेने के आरोप में।
चुनाव के नजदीक कुछ आर्थिक तौर पर मजबूत लोगों से यह कहकर उनसे पैसा लेकर लगा दिया कि उत्तर प्रदेश में बीएसपी की सरकार बनने वाली है और मुझे फिर से कई कई महत्वपूर्ण विभाग मिलने वाले हैं, तो फिर मैं आपको इसके एवज में बहुत कार्य दिलवा दूंगा और फायदा पहुंचाऊंगा।
Mayawati ने इस चुनाव में दलित मुस्लिम समीकरण के भरोसे सत्ता में लौटने की रणनीति बनाई थी। इसी के तहत 100 मुस्लिम उम्मीदवारों को टिकट भी दिया था, लेकिन Mayawati का मुस्लिम कार्ड नहीं चला और बीएसपी को सिर्फ 19 सीटें ही मिली। इसके बाद से ही नसीमुद्दीन के पार्टी में बुरे दिन शुरू हो गए थे। बीएसपी ने नसीमुद्दीन को यूपी से हटाकर मध्य प्रदेश भेज दिया।
श्री Naseemuddin Siddiqui ने मध्य प्रदेश के दिए गए क्षेत्रों की जिम्मेदारी नहीं संभाली और लखनऊ, दिल्ली व नोएडा आदि में ही रहकर यहां पार्टी विरोधी गतिविधियां करने लगे। श्री Naseemuddin Siddiqui के इस पार्टी विरोधी कार्य व अनुशासनहीनता को पार्टी ने बहुत गंभीरता से लिया।
जितने भी इनके पास जोनल कोऑर्डिनेटर थे बीएसपी में, उसमें सबसे ज्यादा कलेक्शन Naseemuddin Siddiqui के द्वारा आता था Mayawati जी के हाथों में। आखिर कहां से बात बिगड़ी कि जो नाक का बाल था वो आज पार्टी से बाहर हो गया।
वहीं Naseemuddin Siddiqui ने ABP NEWS से कहा है, मैं Mayawati एंड कंपनी के खिलाफ बहुत जल्द सबूतों के साथ जवाब दूंगा। लखनऊ से उमेश पाठक की रिपोर्ट।
इस खबर पर रहेगी नजर। नसीमुद्दीन बीएसपी के अंदर के हैं, अंदर की बहुत सारी बातें जानते हैं। बात निकलेगी तो बहुत दूर तक जाएगी।
ये है ABP NEWS, आपको रखे आगे।